आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सीएए को लेकर कहा कि इस कानून से किसी को खतरा नहीं है। देश में मुस्लिम समुदाय को भ्रमित करने की साजिश की गई है। उनके इस बयान पर सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि हम लोग बच्चे नहीं हैं कि हमें कोई भटका दे। bjp ने यह नहीं बताया कि एक साथ सीएए प्लस एनआरसी का क्या मतलब है। अगर यह सिर्फ मुस्लिमों के लिए नहीं है तो सभी कानून से धर्म शब्द को हटा दिया जाए। ओवैसी ने कहा, जान लीजिए, हम लोग बार-बार प्रदर्शन करते रहेंगे जब तक कानून में हमें खुद को भारतीय साबित करने की बात रहेगी। हम उस तरह के सभी कानून का विरोध करेंगे जिसमें लोगों की नागरिकता धर्म के आधार पर तय की जाएगी।